हर चैप्टर की वेटेज निकल आई है कि कौन से चैप्टर में से कितने नंबर का पेपर जो है ना 2022 का सेट हो रहा है। अगर चैप्टर नंबर वन की बात करें तो यहाँ से 16 नंबर का पेपर सेट हो रहा है और चैप्टर नंबर टू से 15 नंबर का, चैप्टर नंबर थ्री से भी 15 नंबर का और चैप्टर नंबर फोर से 14 नंबर का और चैप्टर नंबर फाइव से 10 नंबर का। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 9th class के कंप्यूटर साइंस की pairing scheme की, जानेंगे 9th class का कंप्यूटर साइंस का 2022 का जो न्यू कोर्स का पेपर होना है उसका पैटर्न क्या होगा। हम लोग ये भी बात करेंगे कि 9th class के कंप्यूटर साइंस के पेपर में जो क्वेश्चंस आने हैं वो किस किस चैप्टर में से सेट किए जाएंगे, उनकी तादाद कितनी होगी। एंड पे हम लोग ये भी एनालाइज करेंगे कि किस चैप्टर में से कितने मार्क्स का पेपर सेट होने वाला है 9th class के कंप्यूटर साइंस का, ताकि आप लोग मैक्सिमम मार्क्स वाले चैप्टर अगर अच्छे तरीके से तैयार कर लेते हो तो आप लोग इजीली पास हो सको। आप लोग फर्स्ट टाइम हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर ठोकिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो जिसमें हम लोग फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथमेटिक्स बाकी सब्जेक्ट की pairing scheme आप लोगों के साथ डिस्कस करें वो आपको बर वक्त मिल सके। करते हैं पेपर पैटर्न की। अगर पेपर पैटर्न की बात की जाए तो दो टाइप्स का आप लोगों का 9th class का कंप्यूटर साइंस का पेपर होगा। एक टाइप जो है ऑब्जेक्टिव होगी और दूसरी आपके पेपर की जो टाइप होगी वो सब्जेक्टिव होगी। जो जो ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर होगा वो आप लोगों को 15 मिनट के लिए दिया जाएगा और ये 10 नंबर का पेपर होगा और इसमें क्वेश्चन नंबर वन होगा और ये क्वेश्चन नंबर वन जो है ये 10 एमसीक्यूज़ पर मुश्तमिल होगा, यानी यहाँ पे 10 एमसीक्यूज़ होंगे। अब हम लोग ये जान लेते हैं कि ये 10 एमसीक्यूज़ किस किस चैप्टर में से सेट किए जाएंगे और इनकी तादाद कितनी होगी। अगर चैप्टर नंबर यहाँ से वन की बात की जाए तो यहाँ से दो एमसीक्यूज़ आपके 2022 के कंप्यूटर साइंस के पेपर में सेट किए जाएंगे। पर चैप्टर नंबर दो से तीन एमसीक्यू सेट किए जाएंगे और जो चैप्टर नंबर थ्री है यहाँ से एक एमसीक्यूज़ और चैप्टर नंबर चार से दो एमसीक्यूज़ और चैप्टर नंबर पाँच से भी दो एमसीक्यूज सेट किए जाएंगे 2022 के न्यू कोर्स कंप्यूटर साइंस में। स्टूडेंट बात कर लेते हैं सब्जेक्टिव टाइप पेपर की। अगर सब्जेक्टिव टाइप पेपर की बात की जाए तो इसमें दो टाइप्स के क्वेश्चन होंगे, यानी शॉर्ट क्वेश्चन होंगे, लॉन्ग क्वेश्चन होंगे। शॉर्ट क्वेश्चन का आगाज़ क्वेश्चन नंबर टू से होगा और अब जान लेते हैं कि ये जो क्वेश्चन नंबर टू है इसमें सिक्स जो है शॉर्ट क्वेश्चन होंगे। अब ये किस किस चैप्टर में से सेट किए जाएंगे और इनकी तादाद कितनी होगी। क्वेश्चन नंबर टू की अगर हम लोग बात करें तो question number two chapter number one से और टू से सेट किया जाएगा। अब चैप्टर नंबर वन से यहाँ पे तीन शॉर्ट क्वेश्चन सेट किए जाएंगे और जो चैप्टर नंबर टू है, चैप्टर नंबर टू है इसके दो पार्ट हैं, एक तो नंबर सिस्टम वाला है, एक बूलियन अलजेब्रे वाला है। तो नंबर सिस्टम वाले में पार्ट में से भी तीन जो है short question question number two में सेट किए जाएंगे और ये टोटल छः बनते हैं, चार का आपने दुरुस्त जवाब देना होता है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो अगेन पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन होगा, आप लोग नोट भी कर लो यहाँ पे। और इसके भी छः जो हैं मुख्तसर सवालात पर ये मुश्तमिल है शॉर्ट क्वेश्चन, और इसमें ये सिक्स सवाल किस किस चैप्टर से सेट किए जाएंगे अब ये जान लेते हैं। तो यहाँ पे तीन तो चैप्टर नंबर दो से और उसके बुलियन अलजबरा वाले टॉपिक में से आ, सेट किए जाने हैं जी तीन यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन, और दो शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो चैप्टर नंबर तीन से सेट किए जाएंगे क्वेश्चन नंबर तीन में, और ये टोटल जो है छः बनते हैं जिनमें से चार का आप लोगों ने जवाब देना है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। Question number four again short question होगा, यहाँ पे नोट कर लें क्वेश्चन पेपर में, और यहाँ पे भी जो है सिक्स इसके पार्ट होंगे, यानी सिक्स मुख्तसर सवालात पर मुश्तमिल होगा, और इन सिक्स में से चार का आपने दुरुस्त जवाब देना होता है। आप जानते हैं कि किस किस चैप्टर में से सेट किए जाएंगे और इनकी तादाद कितनी है। तो ये चैप्टर नंबर फोर और फाइव से सेट किया जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर जो है, और चैप्टर नंबर फोर से जो है वो यहाँ पे दो शॉर्ट क्वेश्चन सेट किए जाएंगे और चैप्टर नंबर फाइव से फोर शॉर्ट क्वेश्चन सेट किए जाएंगे। तो अब बात करते हैं कि जो क्वेश्चन नंबर फाइव होगा, यानी जो क्वेश्चन नंबर फाइव है नोट कर ले यहाँ पे, ये क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स और सेवन ये लॉन्ग क्वेश्चन होंगे, और क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो चैप्टर नंबर वन से सेट किया जाएगा। नोट कर लें स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर फाइव को चैप्टर नंबर वन से सेट किया जाना है, तो ये एक ही क्वेश्चन होगा, आठ नंबर का होगा। और जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसको चैप्टर नंबर जो है यहाँ से थ्री से सेट किया जाएगा। नोट कर लें, चैप्टर नंबर थ्री से सेट किया जाएगा, और जो क्वेश्चन नंबर सेवन है इसको चैप्टर नंबर फोर से सेट किया जाएगा, यानी चैप्टर नंबर फोर से सेट किया जाएगा, और ये भी एक ही क्वेश्चन होगा आठ नंबर का। अब आप लोग साइड पे देखो, ये मार्क्स के हवाले से हर चैप्टर की वेटेज निकल आई है कि कौन से चैप्टर में से कितने नंबर का पेपर जो है ना 2022 का सेट हो रहा है। अगर चैप्टर नंबर वन की बात करें तो यहाँ से 16 नंबर का पेपर सेट हो रहा है, और चैप्टर नंबर टू से 15 नंबर का, चैप्टर नंबर थ्री से भी 15 नंबर का, और चैप्टर नंबर फोर से 14 नंबर का, और चैप्टर नंबर फाइव से 10 नंबर का। अगर आप लोग चैप्टर नंबर वन और टू कर लेते हो, यानी वन और टू कर लेते हो, तो स्टूडेंट यहाँ पे नोट करें तो आप लोग इकतीस नंबर का पेपर अटेम्प्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे देखें चैप्टर नंबर वन जो है अगर आप लोग करते हो तो कौन कौन से क्वेश्चन को आप लोग अटेम्प्ट करोगे, तो आप लोग अगर चैप्टर वन करते हो तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आप लोग दुरुस्त जवाब दोगे जो कि आठ नंबर का होगा। उसके बाद आप लोग जो चैप्टर नंबर वन करने से क्वेश्चन नंबर टू में के तीन जो है ना शॉर्ट क्वेश्चन कर लोगे जो कि छः नंबर आपको दिलाएंगे। उसके बाद दो एमसीक्यूज़ का आप लोग दुरुस्त जवाब दे सकते हो। इन सारों मार्क्स को ऐड करते हैं तो सोलह नंबर आप लोग चैप्टर नंबर वन को करने से ले सकते हो। अब बात करते हैं चैप्टर नंबर टू।
अगर चैप्टर नंबर टू कर लेते हो आप लोग तो यहाँ पे नोट करें कि आप लोग क्या करोगे, यानी क्वेश्चन नंबर जो आपका टू है इसका एक पार्ट आप लोग अटेम्प्ट कर लोगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये छः बन रहे हैं तो आपने चार का जवाब देना है, तीन आप लोग क्वेश्चन जो है वो चैप्टर नंबर वन से अटेम्प्ट कर लोगे और एक जो है चैप्टर नंबर टू से नंबर सिस्टम से अटेम्प्ट करके क्वेश्चन नंबर टू आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप लोग देखिए तीन एमसीक्यूज़ का दुरुस्त जवाब दे सकोगे और क्वेश्चन नंबर तीन के जो तीन शार्ट क्वेश्चन है वो भी आप लोग इजीली कर लोगे चैप्टर नंबर टू करने से। और उसके बाद आप लोग देखो यहाँ पे नोट करो कि आप लोग यहाँ पे जो है फिफ्टीन में से चैप्टर नंबर टू को अगर करते हो तो आपको सिर्फ फिफ्टीन में से कितने नंबर मिलने हैं, ग्यारह नंबर। अगर इनको ऐड करते हैं ट्वेंटी सेवन मार्क्स का पेपर आप लोग कर लोगे और ट्वेंटी सेवन में से सेवनटीन यानी सत्रह लेना इजीली है। इन दो चैप्टर को अच्छे तरीके से तैयार कीजिएगा। तो दोस्तों आप लोग फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर ठोकिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको बर वक्त मिल सके जिसमें हम लोग बाकी सब्जेक्ट्स की पेयरिंग स्कीम और पेपर पैटर्न आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।